Hello children, how are you? अच्छे से हैं आप लोग? बेटा, आज जो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं Actually, ये थोड़ा सा advanced level का है ठीक है? आपको सिर्फ ये मालूम होना चाहिए कि ये जो direct speech के words हैं ये indirect speech में किस तरह से बदलते हैं? किस तरह से इसमें परिवर्तन आता है? ये आपके level से थोड़ा ज्यादा high है लेकिन अगर हम इसको नहीं बताएंगे तो narration थोड़ा सा अधूरा लगेगा इसलिए इसको समझ लीजिए और अगर आपको इससे ज्यादा जानने की इच्छा होगी तो आप प्रग्या काकेर में उस लिंक को खोल के आप narration पूरा detail में देख पाएंगे ठीक है? चलिए हम आपको ये बता दे कि यहाँ जो direct speech में शब्द लिखे हुए हैं जब हम इनको indirect, जब sentence को indirect मे बदलते हैं तो ये इस प्रकार से परिवर्टेत हो जाते हैं जैसे this अगर direct speech में आया है तो वो बदल जाएगा that में these अगर direct speech में आया है वो बदल जाएगा those में now अगर direct speech में आया है तो वो बदल जाएगा then में here अगर direct speech में आया है तो वो बदल जाएगा there में Ego, अगर direct speech में आया है, वो बदल जाएगा before में Thus, अगर direct speech में आया है, वो बदलेगा so में Tomorrow, अगर direct speech में है, आप उसे change कर देंगे the next day में Yesterday, अगर direct speech में है, वो change हो जाएगा the day before में Last night, direct speech में है, in direct speech में आप the night before में change कर देंगे Next week, अगर direct speech में है, आप उसे change कर देंगे the following week में Next year, अगर direct speech में है, वो change हो जाएगा the following year समझ में आया है आपको, जैसे, कुछ examples में आपको बताती हूँ So, रेखा said, this is my book ठीक है, रेखा ने कहा, ये मेरी किताब है आप इतना examples कर चुके हैं कि मुझे ऐसा लगता है आपको इसको समझने में कोई problem नहीं जाएगी ये किस speech में है, कौन से narration में है मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, बहुत clear cut कि narration या speech में कोई अंतर नहीं होता narration भी बोल सकते हैं, speech भी बोल सकते हैं दोनों चीज़ें बराबर हैं, ठीक है? तो यहाँ हमने direct speech लिखा है, इसका मतलब ये direct narration और यहाँ indirect speech लिखा है, इसका मतलब ये indirect narration है समझ में आ गया? चलिए अब जैसे ये sentence है, रेखा said, this is my book अब आपको मैं बोलूँ कि आप इस sentence को indirect narration या indirect speech पर बदलें तो आप कैसे बदलेंगे? रेखा said, that, देखें बटा, यहाँ पर this है, और यहाँ पर that है तो कैसे होगा? this को आप किसमें change करेंगे? that, that was her book की, वह यह बोलेंगे double that आ रहा है? तो यह इस that का मतलब है की, इसका मतलब है वह रेखा ने कहा की, वह उसकी किताब थी my book की जगर क्या आ गया? her book, उसी तरह से sheena said, these are beautiful flowers बनाईये कैसे बनेगा शीना said that दीज की जगा क्या आजाएगा those those were beautiful flowers those were beautiful flowers हमने दीज को क्या कर दिया दोज में बाकी आपको मैंने अल्रेडी बताया है कि जितने is, am, are है जब यहाँ पर said है यानि said कहने का मतलब यह कि past tense है ठीक है say said said आप जानते हैं अची तरह said जब यहाँ past tense है तो आप direct speech से indirect speech में बदलेंगे तो जितना भी आप present के verbs देख रहे हैं जैसे यह इस था यह was हो गया और है वर हो गया ठीक है इसको आप change करते चले जाएगे इसी तरह से the teacher said here is the new book यहाँ पर नहीं किताब है अब कैसे बोलेंगे इसको the teacher said that here किसमे चैंज हुजाएगा there में that there was the new book समझ में आया इसी तरह से रोहन सेड I am going now मैं अब जा रहा हूं Rohan said that I am कि जगा क्या आजाएगा He was going Now किस में बढ़ जाएगा Then He was going then तो इस तरह से कुछ changes जो आपके लिए relevant हो सकते हैं वह हो सकते हैं वह हमने बताए यह सारे change होते हैं लेकिन अभी वो level आपका नहीं है अगर आप इन सारे changes को देखना चाहते हैं आप प्रग्या कांकेर में क्लिक करके देख सकते हैं चली आएए हम बात करेंगे Let's do it पे यहाँ पे आपको हम कुछ sentences दे रहे हैं यह इनी वाक्यों को आपको change भी करना है और इनी वाक्यों को आपको बोलना भी है Let's do it, let's speak मिलती जुलती exercises हैं एक ही साथ आप करेंगे चली आईए Some children visited a library कुछ बच्चे लाइबरी में गए वहाँ पे लाइबरेरियन ने उनको किताबें दिखाई और यह जो conversation हम आपको बता रहे हैं यह बच्चों और लाइबरेरियन के बीच में हुआ है आपका काम यह है कि आप लोग जब इस पे let's speak में आओगे तो दो बच्चे एक साथ जो पेर में रहेंगे एक बनेगा लाइबरेरियन और दूस्ता बनेगा वो चाइल जो बात कर रहा है पहले आप इसको जल्दी से narration इसका change करो उसके बाद इसी को आपको बोलना है चली आईए पहले exercise समझ ले librarian said these are story books मैं पहला आपको बता देती हूँ librarian said these are story books अब आपको इसको किस तरह से बोलना पड़ेगा in direct speech में librarian said that these किस में change होता है देखिये those में those were story books इसी तरह से r extends said I like the blue book Librarian said, this is a book of poems Nitin said, I want a novel Librarian said, here is the novel Prakash said, I want to read a story book I want to read a short story now ठीक है, अब करना ये है आपको कि पहले तो इनको आप indirect speech में बदल दीजे उसके बाद pair में आ जाईए pair में आने के बाद एक बच्चे का रोल रहेगा Librarian का, वो अपना पार्ट बोलेगा Direct speech में और indirect speech में दूसरा पार्ट रहेगा Student का, partner का वो अपने पार्ट को direct और indirect में बोलेगा तो पहले इसको बनाईए इसको सारे को आप solve कीजिए Direct से indirect में बदलिए उसके बाद उसको आपको पढ़के सुनाना है Ready? और जब तक कि last student तक ये काम नहीं हो जाता तब तक आपकी class खतम नहीं होगी तयार हो जाईए पहले note कीजिए और उसके बाद आप उसको पढ़के बोलेगे हम मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में